नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में हार्दिक स्वागत है। भारतीय परंपराओं और हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार लाल रंग दुर्गा माँ को बहुत प्रिय है। लाल रंग को प्रगति का प्रतीक माना गया है। साथ ही साथ इस रंग को मंगल और पराक्रम का भी प्रतीक माना जाता है। दुर्गा माँ की कृपा से पराक्रम और जीवन में मंगल प्राप्त होता है और आपके जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफलता मिलती है। विशेषकर नवरात्रि में दुर्गा माँ की पूजा की जाती है और सबसे ज्यादा लाल रंग का ही प्रयोग किया जाता है। जैसे माँ की लाल चुनरी होती है और माँ की चौकी पर लाल रंग का ही कपड़ा बिछाकर रखने की परंपरा है। परंतु लाल रंग के अलावा भी बहुत सारे रंगों का प्रयोग नवरात्रि में किया जाता है। माँ दुर्गा के विभिन्न विभिन्न नौ रूपों की अलग अलग रंगों से भी पूजा की जाती है। नए नए रंगों का भी प्रयोग नवरात्रि के नौ दिनों में किया जाता है। और वह नौ दिनों में कौन कौन से रंग हैं तथा माँ दुर्गा के कौन कौन से रूपों को कौन सा रंग प्रिय है, वह आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। लेकिन यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जय माता दी या जय माँ दुर्गा अवश्य लिख दीजिएगा। तो चलते हैं, जानते हैं कि माँ दुर्गा को लाल रंग के अलावा कौन कौन से रंग प्रिय हैं और नवरात्रि में नौ दिनों में नौ दुर्गाओं के नौ स्वरूपों को कौन कौन सा रंग प्रिय है। तो माँ दुर्गा के जो नौ स्वरूप हैं उनका क्रमबद्ध तरीके से नौ दिनों में नौ दुर्गा के जो रूपों को पूजा जाता है उनको कौन सा रंग प्रिय है वह निम्न प्रकार से हैं। पहला दिन, नवरात्रि के पहला दिन माँ शैलपुत्री देवी को समर्पित है और उनको पीला रंग विशेष रूप से प्रिय है। यह हिंदू धर्म के पंचांग के अनुसार अश्विन मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा के दिन इनकी पूजा की जाती है और इसी दिन से नवरात्रि का शुभारंभ होता है। भगवान विष्णु को पीला रंग प्रिय होता है और शैलपुत्री देवी को भी पीला ही रंग प्रिय है, इसलिए इस दिन पूजा में पीले रंग का प्रयोग शुभ माना गया है। यदि यह दिन गुरुवार को पड़ता है तो वह दिन और भी शुभ हो जाता है, क्योंकि गुरुवार का दिन भगवान विष्णु से संबंधित होता है और भगवान विष्णु जी को पीला रंग बहुत प्रिय है। दूसरा दिन, नवरात्रि के दूसरे दिन देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माँ ब्रह्मचारिणी को हरा रंग बहुत ही अच्छा लगता है और यह नवरात्रि का दूसरा दिन होता है जो कि माँ ब्रह्मचारिणी को ही समर्पित होता है। इस दिन हरे रंग का प्रयोग करना उत्तम माना गया है। यदि आप इस दिन हरे रंग का प्रयोग करेंगे तो वह आपके लिए बहुत ही फलदायी होता है, क्योंकि प्रकृति के अनुसार हरा रंग कुछ नया करने के लिए प्रेरित करता है। इसके साथ ही साथ यह रंग प्रकृति और ऊर्जा से जुड़ा हुआ है, अतः आपको नवरात्रि के दूसरे दिन हरे रंग का प्रयोग करना चाहिए। तीसरा दिन, यह दिन माता चंद्रघंटा का होता है और नवरात्रि के तीसरे दिन बहुत ही विशेष होता है, अतः आपको ध्यान रखना चाहिए कि माँ चंद्रघंटा को भूरा रंग बहुत ही प्रिय है। इस दिन आपको भूरे रंग का प्रयोग करना चाहिए। चौथा, नवरात्रि का चौथा दिन माता कुष्मांडा को समर्पित होता है और यह नवरात्रि का चौथा दिन होने के कारण आपको इस दिन नारंगी रंग का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि माता कुष्मांडा को नारंगी रंग बहुत ही पसंद व प्रिय है। पांचवा दिन, नवरात्रि का पांचवा दिन स्कंद माता को समर्पित है और नवरात्रि के इस दिन आपको सफेद रंग का प्रयोग करना अति शुभ माना गया है। अतः आपको इस दिन सफेद रंग का प्रयोग करना चाहिए। इस दिन भगवान कार्तिकेय की पूजा करना भी फलदायी माना गया है। अतः आप इस दिन भगवान कार्तिकेय की पूजा भी कर सकते हैं। छठा दिन, यह दिन माता कात्यायनी को समर्पित है और माता कात्यायनी को बहुत ही शक्तिशाली माना गया है। नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की ही पूजा की जाती है और इस दिन आपको लाल रंग का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि माँ कात्यायनी को लाल रंग बहुत ही प्रिय है। माँ का यह स्वरूप अत्यंत ही शक्तिशाली होता है और इसी कारण माँ कात्यायनी को भद्रकाली भी कहा जाता है। इसलिए यह छठा दिन माँ भद्रकाली को समर्पित होता है। कुल मिलाकर यह कहा जाए तो कम नहीं होगा कि माँ दुर्गा का सबसे ज्यादा शक्तिशाली स्वरूप माँ कात्यायनी का ही होता है और इनको लाल रंग अत्यंत पसंद है। अतः आप छठे दिन लाल रंग का प्रयोग करें। सातवां दिन, नवरात्रि का सातवां दिन माँ कालरात्रि से जुड़ा हुआ है और इस दिन माँ कालरात्रि की पूजा की जाती है। सातवां दिन होने के कारण शास्त्रों में माँ कालरात्रि का शाब्दिक अर्थ होता है काल की मृत्यु, जो कि हिंदू शास्त्रों में यह बताया गया है कि इसका अर्थ यह होता है कि माँ कालरात्रि मृत्यु तुल्य कष्ट से भी बचाती है और कालरात्रि को कष्टों का नाश करने वाला माना गया है और माँ कालरात्रि को नीला रंग पसंद है। आठवां दिन, नवरात्रि का यह आठवां दिन माँ महागौरी को समर्पित होता है तथा इस दिन माँ महागौरी की पूजा की जाती है। इसलिए आपको महागौरी की पूजा में गुलाबी रंग प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि महागौरी को गुलाबी रंग बहुत पसंद है। मान्यता यह है कि माँ महागौरी की पूजा में यदि आप गुलाबी रंग का प्रयोग करने से माँ अपने भक्तों को विशेष आशीर्वाद प्रदान करती है तथा हर मनोकामना पूरी करती है। नौवां दिन, यह दिन माँ सिद्धिदात्री को समर्पित है तथा नवरात्रि के अंतिम दिन होने के कारण इस दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। सिद्धि का सीधा ही अर्थ होता है अलौकिक शक्ति और धात्री का अर्थ होता है पुरस्कार देने वाला। तो माँ सिद्धिदात्री देवी को ज्ञान प्रदान करने वाली देवी भी कहा गया है और माँ सिद्धिदात्री का पूरा अर्थ हो जाता है कि एक अलौकिक शक्ति को प्रदान करने वाली देवी और माँ सिद्धिदात्री को बैगनी रंग प्रिय है तथा पसंद है, इसलिए इस दिन आपको बैगनी रंग का प्रयोग करना चाहिए। जो व्यक्ति अलौकिक शक्तियों को पाना चाहते हैं, उनके लिए नवरात्रि का अंतिम दिन बहुत अच्छा होता है तथा जो लोग सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए माँ सिद्धिदात्री का यह नवरात्रि का अंतिम दिन बहुत ही अच्छा होता है। और सिद्धिदात्री देवी ज्ञान देने वाली देवी भी होती है, इसलिए जो व्यक्ति ज्ञान का अर्जन करना चाहते हैं, वो लोग भी देवी सिद्धिदात्री की पूजा अंतिम दिन अवश्य करें। और जो विद्यार्थी भी ज्ञान अर्जन करने की इच्छा रखते हैं, उनके लिए तो यह बहुत ही अच्छा दिन होता है, क्योंकि माँ सिद्धिदात्री का यह दिन होने के कारण उनकी कृपा उनको मिलती है। इसलिए जो भी विद्यार्थी गण अगर ज्ञान चाहते हैं, वो लोग नवरात्रि के नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा करेंगे तो उनके लिए अच्छा रहेगा। अब आप समझ ही गए होंगे कि माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा अर्चना क्यों की जाती है और माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों में कौन कौन से रंगों का प्रयोग किया जाता है और नौ देवियों को कौन कौन सा रंग प्रिय है, यह अब आप अच्छी तरह से जान गए होंगे। तो फिर आप श्रद्धा से माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा करिए और उनकी कृपा प्राप्त करिए। तो ये वो सब रंग थे जो नौ दिन में आपको प्रयोग करने चाहिए और माँ दुर्गा के किन किन रूपों में कौन कौन से रंग प्रयोग किए जाते हैं तथा किस किस माता को कौन सा रंग पसंद है, यह अब आपकी समझ में आ गया होगा। आशा करता हूँ यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और ऐसी ही जानकारी मैं अपने चैनल पे समय समय पर देता रहता हूँ। यदि आप इसी तरह ही जानकारी के इच्छुक हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा यह वीडियो अपने बंधु बांधवों में शेयर कर दीजिएगा। जाते जाते कमेंट बॉक्स में जय माँ दुर्गा या जय माता दी लिखना मत भूलिएगा। जय माता दी। धन्यवाद।